नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। जुड़ गया हूं आपके साथ मैं आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक 4 अगस्त कैसा बीतने वाला है पूरा दिन आज का आपका, क्या कुछ मिलेगा आपको आज भोलेनाथ की कृपा से, पूरी जानकारी लेकर के उपस्थित हो गया हूं। जुड़े रहे हमारे साथ लगातार 20 मिनट तक हर राशि की पूरी जानकारी के साथ साथ एक अदद बेहतरीन प्रयोग भी बताएंगे। आइए शुरुआत कर देते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
पंचांग श्रावण मास शुक्ल पक्ष सप्तमी तिथि है आज। चंद्रमा कन्या राशि में सुबह छह उनतालीस तक, इसके बाद तुला में प्रवेश। नक्षत्र चित्रा, योग रहेगा साध्य। तदनुसार दिनांक 4 अगस्त दिन गुरुवार। राहुकाल का समय दोपहर डेढ़ से तीन, गुलिक काल सुबह नौ से साढ़े दस। राहुकाल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र वर्जित कर देते हैं तो आप मत करिएगा। गुलिक काल में आप कंसीडर कर सकते हैं कोई भी नया और शुभ काम। चलिए शुरुआत कर लेते हैं अब आज का मेष से लेकर मीन तक का दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आज कुछ प्रयास एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, तेजी लाइएगा, दिव्यता बनी रहेगी। व्यापारिक नुकसान की भरपाई के लिए आज अथक श्रम करना पड़ेगा। कोई आपके विरुद्ध षड्यंत्र भी कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर कुछ अलग तरह का परिचय देगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। आज हो सकता है नौकरी में प्रमोशन के लिए प्रयास सफल हो जाए। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ नुकसान दे सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन दिव्यता दे रहा है, अनुभव अच्छा होगा। मैरिड लाइफ में कुछ बेहतर मिलेगा। लव लाइफ एक अलग तरह का परिचय दे रहा है। लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और किडनी की समस्या प्रबलता से दर्शाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? शिवलिंग पर आज भभूति चढ़ाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज बताने नहीं है किसी को। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 58। वृषभ राशि, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। व्यापार अच्छा है, उनके कार्य गतिमान होंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है, अवसर अच्छे देगा। सरकारी क्षेत्र में दिव्य अनुभूति होगी। आज प्रमोशन की खुशखबरी आपको प्रसन्न करेगी। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। आज बच्चों का सानिध्य प्राप्त होगा, लेकिन किसी पुरानी विषय को आज ना उत-, उघेड़ें तो बेहतर रहेगा।
पुराना विषय खोदेंगे तो आज कुछ गड़बड़ होगा। लव लाइफ आपके अनुसार है, अवसर अच्छे दे रहा है, आज विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो लीवर और पेट की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? उपाय के तौर पर मां दुर्गा को प्रणाम करते हुए ओम दुम दुर्गायै नमः ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग भूरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। मिथुन राशि, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में सुधार हो रहा है, किसी तरह की समस्या नहीं है। व्यापार आपका अनुकूल रहेगा, बिजनेस में शुभता बनी रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए दिव्यता देगा। मौसम के अनुसार कदम बढ़ाइएगा, मौसम मतलब आज का माहौल वहाँ कैसा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के आज थोड़ा असमंजस में रहेंगे, काम में कम मन लग रहा है, कुछ पुराने विषय आज उजागर हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा, एहसास अच्छा होगा, बच्चों का सानिध्य प्राप्त होगा, लेकिन लव लाइफ में आज तनाव बढ़ रहा है। स्वास्थ्य के मामले में दांतों की तकलीफ, कमर दर्द और जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या प्रयोग करें? मिथुन वालों को आज उपाय के तौर पर किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु अनाज के रूप में देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज जल्दीबाजी में कुछ निर्णय मत ले लीजिएगा। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत सैंतालीस, सैंतालीस। कर्क राशि, पढ़ाई के लिए आज तनाव से मुक्ति माहौल आपके लिए शुभ होगा। व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत परेशानी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ शुभ स्थिति में ला रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपको कुछ बहुत मजबूती दे रहा है, चिंताओं से बाहर निकल रहे हैं। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आ सकती हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ को लेकर थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। अलगाव के चांसेस बनते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन, हार्ट की प्रॉब्लम और शुगर की दिक्कत हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं देना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत साठ। सिंह राशि, दिनांक 4 अगस्त, दिन गुरुवार। पढ़ाई दिव्य अनुभूति के साथ है, शिक्षा में सुधार है। व्यापार बहुत अच्छा रहेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत परेशानी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र बहुत मजबूती दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन लव लाइफ कुछ इतना बेहतर भी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर और आंख की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है?
ओम गंगणपतये नमः। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत इकहत्तर, सेवेंटी वन। कन्या राशि, पढ़ाई खूब अच्छी है, शिक्षा में मजबूती आ रही है, शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी है, व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अच्छा करने की चाहत को पूरी करेगा। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिलेगा तो मकान की चिंता भी दूर हो रही है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के बीच तनाव खत्म हो रहा है। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? आज उपाय के तौर पर किसी जरूरतमंद को, क्या बच्चे को कुछ खाने पीने की वस्तु, टॉफी, चॉकलेट, दूध आदि दे सकते हैं। आपके लिए दिन मंगलकारी बन जाएगा। क्या नहीं करना है? आज बड़ों से उलझना नहीं है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत 61। तुला राशि, बहुत अच्छा दिन है भैया, पढ़ाई तो खूब अच्छी करेंगे आप, शिक्षा में कोई दुराव ही नहीं है। आपके लिए आज का दिन जैसे मुंह मांगा वरदान लेकर आएगा। व्यापार की स्थिति को लेकर के आज थोड़ा चिंतित हो सकते हैं। पार्टनरशिप में कुछ समस्याएं उठापटक बनी रहेंगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति और प्राइवेट सेक्टर की स्थिति धन को लेकर के चिंता दे रही है। आज काम में मन कम लगेगा और कुछ पुराने विषय उजागर होंगे। आज आपको कोई डीमोरलाइज करेगा, हतोत्साहित करेगा, थोड़ा सावधान रहिएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ बच्चों के सानिध्य को आप पाकर आनंदित होंगे। मैरिड लाइफ में किसी तरह की समस्या उठापटक नहीं है। लव लाइफ, यहाँ पर स्थितियां आपके अनुसार हैं, हर प्रकार से शुभता बनी हुई है। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और किडनी की समस्या को लेकर के चिंतित हो सकते हैं। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? उपाय के तौर पर आज काला वस्त्र धारण कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज बताने नहीं है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत छाछठ। वृश्चिक राशि, मानसिक शांति है आज, पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार एक अलग तरह की पहचान में जा रहा है, बिजनेस को एक्सटेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। शेयर आदि में विशेष लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छे अवसर दे रहा है, किसी तरह की परेशानी नहीं है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के आपको बहुत मजबूत होना है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा। लव लाइफ आपके लिए अलग तरह का कुछ विशेष लाभ देगा। आज विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है।
क्या उपाय करना अगर आपकी राशि वृश्चिक है? दाहिनी हथेली पर थोड़ा सा सरसों का तेल लेकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत सड़सठ, सिक्सटी सेवन। धनु राशि, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में कोई दोष नहीं है, व्यापार बहुत अनुकूल है, अवसर अच्छे दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नई परिचय कराएगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। आज बॉस प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझनें बढ़ सकती हैं काम की अधिकता के कारण। आज मन थोड़ा सा व्यग्र रहेगा, व्याकुल रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का सानिध्य प्राप्त हो रहा है, आज कुछ विशेष उपलब्धि अर्जित कर सकते हैं, लेकिन लव लाइफ को लेकर के आज सजग रहिएगा, आज अलगाव के चांसेस बनते हैं। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और घुटने की तकलीफ हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए धनु राशि वालों को? आज केसर का तिलक अपने कंठ पर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी नहीं करनी है। केसरिया रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, दिनांक 4 अगस्त। पढ़ाई की स्थिति को लेकर के आज परेशान हो सकते हैं। शिक्षा में कोई बहुत शुभ स्थिति नहीं है। व्यापार आपका बहुत अच्छा है, बिजनेस में दिव्यता है, मुश्किलों का हल है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए परिचय करा रहा है, प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र अलग परिचय कराएगा। आज प्रमोशन की स्थिति बन सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का सानिध्य प्राप्त होगा। लव लाइफ में मुश्किलें आएंगी, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में लीवर और पेट की समस्या हो सकती है, डाइजेशन प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज नीला रंग धारण करना या नीले रंग की रुमाल रखना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। नीला रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, पढ़ाई के लिए एक अनुकूल माहौल तैयार है, शिक्षा बहुत अच्छी है, व्यापार अनुकूलता दे रहा है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या ही नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में आज प्रमोशन की खुशखबरी मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में रुके धन की प्राप्ति होगी, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, परिचय आज कुछ अच्छे लोगों से होगा, परिवार में खुशी का वातावरण रहेगा, बच्चों का सानिध्य रहेगा। दाम्पत्य जीवन आज बहुत सुखद एहसास कराएगा, लेकिन लव लाइफ थोड़ा सा यहाँ पर चिंता बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कुंभ है? लाल धागा अपने बटुए में रख लीजिएगा शाम तक के लिए। शाम को कहीं किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? उलझन नहीं पालना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत पचास।
मीन राशि, पढ़ाई में आज अव्वल आएंगे, शिक्षा सुधार रही है, व्यापार अच्छा चलेगा, रुके कार्य गतिमान होंगे। प्राइवेट सेक्टर नुकसान देगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र अनुकूलता दे रहा है, मुश्किलों का हल निकलेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, बच्चों का साथ रहेगा। लव लाइफ की स्थिति को सुधारा जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज तकलीफ डाइजेशन की है और पेट की है, एक ही चीज है। क्या उपाय करना चाहिए? आज भगवान गणेश को प्रणाम करके ओम गंग गणपतये नमः का 11 बार जाप करिए। और क्या नहीं करना है, आज ब्लैक कलर अवॉइड करना है, नहीं पहनना है। हरे रंग की शुभता में 54% का भाग्य है। चलिए तो रहा राशियों का हाल, बात करेंगे अब आज दिनांक 4 अगस्त के भाग्याक्षर की। मेष प अक्षर वृषभ था, मिथुन भ अक्षर कर्क फ, सिंह य अक्षर कन्या ब, तुला र अक्षर वृश्चिक सा, धनु ग अक्षर मकर प, कुंभ ल अक्षर मीन जा। नोट कर लीजिएगा अपनी अपनी राशि के अनुसार। आज की सक्सेस की, उल्टे पांव के अंगूठे में काला धागा बांध लें और शाम को खोलकर कहीं डाल दीजिएगा। दिनांक 4 अगस्त को अगर आपका जन्मदिन है तो आपके लिए प्रयोग ये रहा। पहले तो शुभकामनाएं। 3 बच्चों की शिक्षा में मदद करके पब्लिक प्लेस पे 2 पीपल के पौधे आपको लगाने हैं। और अगर मैरिज एनिवर्सरी है तो 11 तुलसी के पौधे किसी मंदिर में पति पत्नी मिलकर दान करें और 2 बच्चों के लिए भोजन की व्यवस्था कर दें। तो भैया आज के लिए बस इतना ही। कल का दिन बेहद खास रहेगा। हमारे प्रोडक्शन हाउस और हमारे निर्देशन में बनी फिल्म मासूम सवाल आपके आसपास सिनेमाघरों में लग रही है। जरूर जाएं पूरी फैमिली के साथ, बच्चियों के साथ, खास तौर पर अपने रिश्तेदारों से भी कहें, जहां जहां आप कह सकते हैं। ये फिल्म नहीं, एक क्रांति है। जरूर देखिएगा और हमें रिव्यू दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आकर के अपने फेसबुक पेज पर फिल्म के बारे में लिखें, आपको फिल्म कैसी लगी, अच्छी बुरी जो भी आप बताएंगे हमारे सर आंखों पर रहेगा। हम इंतज़ार करेंगे आपके रिव्यू का। कल का दिन आपका दिन। नमस्कार, श्री राधे।